मंच पर हमारे साथ इंडिया गडवन्दन के सभी हमारे नेता मंच पर उपसे सभी दलों के हमारे नेता इस सभा में आई हुए आप पार्टी के माद्दम से हो रही इस महारेली में उपसे सभी कारकरता नेता मताएं भेने नौजवान साथी उपतकार बंदू हो मैं सबसे पहले इस महारेली के लिए लोगतंद बचाओ रेली के लिए आप पार्टी आम आदमी पार्टी और उनके सभी कारकरता नेताओं का बहुत बहुत धन्यवाद और अभार पिकट करना चाहता हूँ मैं साथी साथ आम आदमी पार्टी के पंचाब के मुख्धी जी का बिसे धन्यवाद दूँगा मैं कि जिनों ने अपने पार्टी की तरफ से मुझे बुलाने का और यहां आने का मौका दिया है यह राम लीला मैदान एतिहासिग मैदान है और आज हम लोग खटे यां हुए हैं जब हम आज सब मिलकर के एक साथ खड़े हुए हैं तो इस मैदान से एलान होने जा रहा है के हुक्मरान जो दिल्ली में बैठे हैं वो अब जादे दिन रुकने वाले नहीं हैं आज हम लोग दिल्ली में आए हैं सुना है लोग दिल्ली वाले याद दिल्ली से बहार गए हैं ये समझ लेना हम सब लोग आने वाले हैं और दिल्ली से जो बहार गजा रहे हैं आज वो हमेशा हमेशा के लिए बहार जा रहे हैं ये लोग जो नारा देते हैं चार सो पार ये लोग जो नारा दे रहे हैं चार सो पार अगर आपके चार सो पार हो रहे थे तो आम आदमी पार्टी के नेता से आपको घबराट किस बात की है किस बात की घबराट है आपने अर्विन केजिवाल मुख्यमंत्री को जेल भेज दिया मुख्यमंत्री हैमन स्वरन को जेल भेज दिया और मैं तो इस उत्पदेश सी आता हूं जिस उत्पदेश के लोगों ने भारती जनता पर्टी को मौकर दिया उनका स्वागत किया लेकिन याद रखें उत्पदेश के लोगजगर स्वागत करते तो समय आने पर धूम धाम से बिदाई भी करते हैं और जो आपने चुने हुए मुख्यमंत्रियों को जेल भेजा है न केबल भारत के लोग बलकि दुनिया के लोग भारती जनता पड़ी पर थू थू कर रहे हैं आपने चुने हुए मुख्यमंत्रियों को जेल भेज दिया जिस लोगतंत्र में और जिस लोगतंत्र के लिए दुनिया में भारत का सम्मान होता था आज वहीं दुनिया में भारत की अगर सबसे ज़्यादा थू-थू किसी ने कराई है तो वो भारती जन्ता पार्टी के लोग हैं भारती जन्ता पार्टी कहती है कि वो दुनिया में सबसे बड़ी पार्टी है लेकिन इनके दस साल का कारकाल आप देखोगें तो ये भ्रहमांड की सबसे जूटी पार्टी है के बड़ दुनिया की नहीं भ्रहमांड की सबसे जूटी पार्टी है और जो लोग E.D.C.B.I. इंकम टेक्स को आगे कर रहे हूं उन्हें सत्ता में रहने के लिए सत्ता को बचाने के लिए अगर इन संस्थाओं को आगे कर रहे हैं तो ये चार सो पार नहीं चार सो हारने जा रहे हैं और जो देश के हालात हैं किसी कौने से देख लीजिए आप जो देश के हालात हैं वो भारती जनता पार्टी के साथ नहीं हैं अगर भारती जनता पार्टी हमारे गड़बंदन के नेताओं के बारे में जो बातें रख रही है आज तो देश जान गया है A.D.C.B.I. से डरा करके इनोंने सबसे ज़्यादा चंदा बसूलने का काम अगर किसी ने किया है तो भारती जनता पार्टी के लोगों ने किया है ये जो पसूला गया है चंदा इसको दबाने के लिए जो पिपक्षी नेता है उन पे जूटे मकदमे लगाए जा रहे है इस बार चुनाओ आने जा रहा है मैं आप से अपील करना चाहता हूँ इन्हें हराओ इन्हें बापिस भेजो क्योंकि अगर देश बचाना है तो हमारे आपके बोट से बचेगा बोट से ही लोकतंद्र बचेगा बोट से ही समिधान बचेगा बोट से ही आरक्षन बचेगा और बोर्ट से ही हमारे देश की आबादी के 90% लोग जो PDA हैं उनको बचाने का काम होगा मुझे उमीद है कि आज जो राम लीला मैदान से संदेश जा रहा है ये देश के कोने कोने मर जाएगा और जब चुनाव शुरू हो गया है तो बोर्ट पड़ेगा तो नकेबल दिली से भारती जन्ता पार्टी साफ होगी बलकि देश से भी भारती जन्ता पार्टी साफ होने जा रही है मैं एक बार फिर आम आदमी पार्टी के तमाम नेता कारकरताओं को धन्यबाद देता हूँ और भी दल के जो कारकरता नेता हैं मों उनका विसेस आवारी हूँ कि इस कारकरम को सब्बल बनाने का काम किया बहुत बहुत धन्यबाद आपका